हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे PhonePe पर online बिजली का बिल कैसे जमा किया जाता है। उसके लिए सबसे पहले हम PhonePe app ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसे ऊपर स्क्रॉल करेंगे और थर्ड नंबर पर लिखा हुआ है electricity, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ ऑपरेटर शो हो रहे हैं, तो हम ऑपरेटर सेलेक्ट करेंगे जिस भी ऑपरेटर की हम electricity या बिजली यूज़ करते हैं। तो नीचे बहुत सारे ऑपरेटर दे रखे हैं, आप अपना ऑपरेटर सेलेक्ट कर लीजिए। तो हमारा जो ऑपरेटर है, हम उत्तर प्रदेश में रहते हैं और विलेज में रहते हैं, तो हमारा जो ऑपरेटर होगा वो Uttar Pradesh power corporate limited rural होगा, क्योंकि हम विलेज में रहते हैं। तो उसे हम सिलेक्ट करेंगे, मतलब उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये कह रहा है कस्टमर नंबर एंटर कीजिए। तो कस्टमर नंबर हमारे बिल पर लिखा होगा, उसे हम यहाँ टाइप कर देंगे या कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो कस्टमर नंबर या अकाउंट नंबर करके लिखा होगा, उसमें बिल पर हम देख लेंगे और उसे यहाँ लिख देंगे। तो उससे ये भी पहचान की जा सकती है, कस्टमर नंबर में टोटल में बारह अंक होते हैं, तो उसमें देख सकते हैं हम बारह नंबर्स हैं, तो वो कस्टमर नंबर है। फिर उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये कह रहा है आपका बिल इतना है चौबीस सौ सात और इसकी ड्यू डेट जो है वो है तेईस जून। तो तेईस जून तक आप इसे पे कर सकते हो। फिर कस्टमर नेम आ रहा है लिखा हुआ और बिल नंबर भी आ रहा है लिखा। इससे भी हम बिल पर देख के इसे मिला सकते हैं कि कंफर्म यही बिल, यही electricity bill है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ पे बिल, उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम इस बिल को phone pe का पिन डालेंगे, जो पे पिन है जिसके थ्रू हम payment करते हैं, और उसके बाद इस पे बिल को चुका देंगे। और इस प्रकार हम phone pe से बिजली का बिल इजीली online जमा कर सकते हैं।